जब से बतौर प्रशासक मुख्याधिकारी माधुरी मडावी ने दिग्रस नगर पालिका की कमान क्या संभाली, तब से दिग्रस शहर में न सिर्फ प्रलंबित नागरिक समस्याओं से जनता को छुटकारा मिल रहा है, बल्कि नगर पालिका प्रशासन की बिगड़ेल कार्यप्रणाली भी दुरुस्त होती नजर आ रही है। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबैर खान की यह खास रिपोर्ट।
एक वो समय था जब जनता के काम और समस्याओं को लेकर पालिका के अधिकतर कर्मचारियों और अधिकारियों के कान पर जूं तक नहीं रेंगती थी और अब आलम यह है कि काम को लेकर पालिका के कर्मचारियों और अधिकारियों की गंभीरता देखने लायक है। आम शहरवासियों का कहना है कि कुछ अपवाद छोड़ दिए जाए तो उन्होंने पालिका कर्मियों को कभी इतनी चुस्ती फुर्ती और मुस्तैदी से काम करते हुए नहीं देखा। किसी समय अधिकतर पालिका कर्मियों का जमघट्टा केवल पालिका कार्यालय में ही नजर आता था, लेकिन मुख्याधिकारी माधुरी मडावी के आते ही अतिक्रमण और बंद पड़ी नालियों का युद्ध स्तर पर काम शुरू होते ही पालिका कर्मचारियों और अधिकारियों का दल बल अब शहर की गलियों और चौक चौराहों पर उतर आया है। अन्य शहरों में रहने वाले दिग्रस नगर पालिका के कुछ एक अधिकारी और कर्मचारी रोजाना आना जाना करते थे। उनके अप डाउन पर किसी ने कोई रोक अब तक नहीं लगाई थी, लेकिन सूत्रों ने बताया कि अब अप डाउन करने वाले पालिका कर्मी शहर में किराए के मकानों में रहने लगे हैं, जो कि अच्छी बात है। शहर में एक चर्चा इस बात को लेकर भी चल रही है कि फिलहाल बतौर प्रशासक पालिका के क्रियान्वयन का पूरा अधिकार माधुरी मडावी के हाथ है, जिसके बीच में किसी की कोई दखलंदाजी नहीं है। आज अगर प्रशासक के बजाय नगर सेवक सक्रिय होते तो फिर कई नगर सेवक अतिक्रमण हो या बंद पड़ी नालियों का विस्तार हो, इन सभी कामों में हस्तक्षेप करने की कोशिशें करते। प्रभाग के ऑटो की राजनीति के आड़ में वे बवाल करने से भी गुरेज नहीं करते, लेकिन फिलहाल ऐसी कोई न तो संभावना है और न ही कोई आशंका है। शहर में अतिक्रमण हटाने और नालियों सहित अन्य नागरिक सुविधाओं में जारी सुधार से अमूमन हर शहरवासी के मन में हर्ष है। यही वजह है कि दिग्रसवासी मन ही मन इस पहल का सहर्ष स्वागत कर रहे हैं। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।